सब्सक्राइब करता हूं आप सभी लोगों का वाइफाइ स्टेडी पे विच पार्ट ओवन अक्याडमी और अफ्र वेरी लॉंग टाइम मैं जो है वो फाइनली बॉर्ड पे क्लास लेना शुरू कर रहा हूं तो बहुत सारे बच्चों को काफी टाइम से वेट था कि कब सर वो बॉर्ड पे क्लास लेंगे तो वो फाइनली वो टाइम आचुका है यह मेरी पहली क्लास से बॉर्ड पर मॉर्ट से पहले गू है बिलीव कि मैंने ने पहली बॉर्ड पे पढ़ाया होगा ओगा मार्च जब क्रोना लगा तो मार्च से लेकर के जो है वो जनवरी आचुका पुरा साल कतम हो गया 2020 वाला बोर्ड पे क्लासेश ने ली अब फाइनली जो है वो बोर्ड पे क्लास लिना शुरू कर रहे हैं तो I'm very excited about it and I hope जो मेरे जारे students है वो भी काफी excited होंगे क्योंकि उनको पता है कि मुझे बोर्ड पे पढ़ाने का एक अलगी मज़ा है और मैं उसे बहुत enjoy करता हूँ उसको पढ़ाना ठीक है तो काफी conceptual classes मैं लगाने वाला हूँ अब चुकि मेरी classes start हो चुकि है बोर्ड पे तो काफी conceptual classes भी होंगी काफी दूसरी classes भी होगी तो बहुत सारी classes होने वाली है so be ready for it और फिलाल जो है यह हमारा one word और idiom का session जो है यह रोज सुबह साड़े 6 बज़े आप लोग कंटिन्यू करें तीन मेरे session होंगे मैं आप सबी लोगों को बता देता हूँ सिक्स थर्टी एम यह आपके one word और idiom का session होगा साथ बज़े हम तो हमारे morning morning person है भीया morning morning में आप लोगों को बढ़ाने वाले है साथ बज़े दहिंदू editorial वो भी board पे होगा तो board पे होगा तो आप लोगों को और मज़ा आएगा ठीक है और तीसरा जो session होगा वो 8.40 एम पे होने वाला है जो कि आपके vocabulary का session है वो क्याब दहिंदू की जो vocabulary है उसके उपर based यह session होने वाला तो यह तीन session होने वाले है चोटे-चोटे session है पहला और तीसरा session चोटा है यह दूसरा साथ बज़े वाला session है यह एक घंटे का session होता है ठीक है तो आपकी grammar की skills के लिए भी जरूर एक session लेके आएंगे फिलाल यह vocabulary, one word idioms के और आपके reading skills के उपर based यह session है कामर के लिए भी आपके लिए जल्दी कोई ने कोई session में आप लोगों के लिए लेके होंगा ठीक है तो शुरू करते हैं आज के हमारे पहले one word के साथ में एक और मैं आप लोगों को बात बताने वाला हूँ कि यह जो दो session है ना इनके उपर based मेरी जो है वो special class भी होगी इन दोनों session के उपर based मतलब यह साड़े से बज़े वाला और यह आठ चालिस वाला जो session है उसके उपर based मेरी सुबह नौ बज़े नौ बज़के कल तो मैं सवा नौ बज़े लूँगा 9.15 पे जो है वो मैं इसके उपर based एक special class लेने वाला हूँ इस special class में हम क्या करने वाले है यह special class जो है वो quiz के रूप में होने वाली है कुछ से मेरा मतलब यह है कि जो one word आप लोगों ने सीखे है और जो idiom जैसे कि 5 one word आपने अभी यहाँ पे सीखे है उसके बाद में 48 वाली vocabulary में 10 word आप लोगों ने सीखे है उसके उपर based एक test total 20 questions का 10 one word idioms के उपर और 10 vocabulary के उपर total 10 word का जो है वो में total 20 words का 10 vocabulary के 10 one word idiom के 20 words का जो है वो मैं आपके test लूँगा quiz लूँगा special class लूँगा नौ पंदरा बजे मुझसे जूड जाए अनकाडमी लर्निंग अप पे यह class जो होगी यह पूरी तरह के से free होगी है न क्योंकि अनकाडमी पे जो special classes होती है वो free होती है तो जितने भी बच्चे है वो सवा नो बजे मेरी profile को follow कर ले और सवा नो बजे इस session को quiz वाले session को enjoy कर करना है आपको करना क्या है यह ते देखो है यह मेरी profile है अनकैड्मी learning之 summary आपको download करना ultimate time के बाद में install करना और danielक को आपको यह sự 치क पर एक profile है यह बड़ा आप लोगों को नजर आ रहा होगा यह काफी पहले screenshot लिया था तो करी 12-30,000 follower अभी तो फिलाल तो आना तो यह शुरू-शुरू में जब बनाई थी profile तो यह बनाया था ठीक है तो इसको follow कर लोगे तो इसमें मेरी special classes आप लोगों को करी है अचानक से आपको मिल गई है बिना किसी तैयारी के बिना किसी मेहनत के अगर आपको कोई चीज मिल जाए तो वो fluke कहलाता है अगर कोई ऐसी सफलता जो की अनायास मिली है और वो केवल एक बार है तो कई बार बोलता है ना बोल की अगर आप लगातार अच्छा perform करोगे तो आपकी success को fluke नहीं माना जाएगा कई बार क्या होता है एक match के अंदर आपने 100 मारा मालो एक क्रिकेटर है तो एक match में उसने सतक मार दिया उसके बाद में लगातार वो जो है बीस पारियों में फेल हो गया तो अपन क्या बोलेंगे कि भाईया वो उस दिन का जो सेकड़ा था ना वो तो एक लपा था ठपा था लपा ठपा जो भी बोलता है वो एक तरह के से fluke था उस दिन तुक्का लग गया उसके बाद में अगर टैलेंट ही होता तो बाकी के 20-30-40 में चलता तो सही तो वो एक fluke था तो fluke जो है वो stroke of good luck लगता है good luck होता है भागगे की वज़े से एक बार आपको सफलता मिली है तो वो आपके क्या कराएगा fluke कराएगा आज का हमारा पहला word है आज का हमारा जो दूसरा word है second word है वो है आपके hedonism और इसको कई बार SSC ने पूछा है hedonism को जो है वो कौन से आपके pleasure है मतलब सुखवाद भोतिक वाद सुख ही सब कुछ है उसके लावा और कुछ भी नहीं है वो आपके hedonism कहलाता है कई बार पुछा गया है SSC के one word के section में important word है तीसरा आज का हमारा जो word है वो इदर देखो यहाँ पे वो है henchman और henchman आपके होते दिश के आओं दिश के आओं दिश के आओं शूटर शूटर बोलो वफादार सेवक बोलो henchman जातर इस word को मैंने movies के अंदर देखा है कि एक gangster होता है और उसके जो गुर्गे होते हैं जो मारने का उसके लिए कुछ भी करने का मारने का काटने का काम करते हैं वो henchman कहलाते ह उसके लिए किसी का murder भी कर सकते हैं तीसरा वर्ड आसान वर्ड है ना चोथा वर्ड की तरफ मुग करते हैं फटाफट से आज का मतलब जो चोथा वर्ड है वो meteorology है और यह मौसम विज्ञान होता है ना तो वेदर को फोर्कास्ट करने के लिए जो ब्रांच ओफ साइन्स होती है वो बीसिकलिया आपके क्या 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 लाती है और चोथा वर्ड था वड़ते हैं आज के हमारे अंतिम वर्ड की तरफ जो कि यह डेपोनेंट और इस डेपोनेंट का मतलब क्या होता है डेपोनेंट का मतलब होता है प्रियोग में लाने के लिए यूज में लाने के लिए जो रिटानी स्टेेटमेंट देता है यह आपके डेपोनेंट के लाता है थिक है तो यह हमारे पांच वर्ड है अब इनको store करने के लिए पहला सबसे तरीका ये 5 sentence देखो और इनमें इसको fill करो भई देखो भई अच्छे सेंटेंस है fluke, hedonism, henchman, meteorology और deponent, देखो भई कौन सा word किसके अंदर sentence में fit बैठेगा जब तक उन शब्दों के प्रयोग नहीं सीखोगे तब तक आप कैसे अपने दिमाग में इन शब्दों को store कर पाऊगे, ठीक है so देखो if that is what the dash of this affidavit wants to say I want to cross examine him so affidavit यहाँ पर शायद आप लोगों को समझ आ गया होगा, cross examine affidavit, मतलब code से related बात हो रही है और code से related बात हो रही है तो हमारे पास में जो word है वो कौन सा है, deponent है ठीक है, तो जो deponent है वो यहाँ पर आ जाएगा कि जो deponent है वो अगर यह, अगर deponent इस चीज को कहता है, इस affidavit का deponent अगर यह कहता है तो मैं इसे cross examine करना चाहूंगा, वो यह यहाँ पर कहना चाहा है दूसरा आपके सामने sentence है अब बात जब यहाँ पर प्लेजर की हो रही है बात यहाँ पर आनंद की हो रही है तो प्लेजर और आनंद जब निकल करके आया है तो आपके hedonism निकल करके आएगा, तो जो answer होगा दूसरे का वो आपके hedonism होगा तो जिन जिन लोगों ने hedonism सोचा है दूसरे sentence के अंदर filler का answer तो वो आपके बिल्कुल साई सोचा है तीसरा देख लो भाईया अब देखो weather association के बारे में बात हो रही है तो यहाँ पर किस field में किस शेत्र में career बनाने के बारे में बात हो रही होगी यहाँ पर obvious सी बात है meteorology department जो है यानि कि जो मौसम विज्ञान वाला department है वहाँ पर basically आपके career बनाने के बारे में बात होगी तो तीसरे में आपके meteorology हो गया चोथा है we won the football game by a dash तो obvious सी बात है अनायास, सफलता मिलना, luck से सफलता मिलना stroke of luck, fluke कहलाता है तो चोथा जो है इसका answer आपके fluke हो गया पाच्वा देखो भईया जो गैंग का जो चीफ था वो हर जगे पहुंसता था किसके साथ में पहुंसता था अपने जो गुर्गे थे, गुंडे थे उनको साथ में लेकर के पहुंसता था तो यह यहाँ पे कहना चाहरा है बढ़ते हैं आपके EDM की तरफ देखते हैं EDM का session सबसे पहला आप लोगों के सामने है ag on और इस ag on का मतलब होता आपके पहली EDM आजके हैं हमारी to instigate to proceed further है तो किसी को instigate करना ताकि वो further proceed करे किसी चीज को करने के लिए उसको प्रोचसाइद करना प्रोचसाहन देना उसको instigate करना भढ़गाना आपके ag on कहलाता she act on her बतलब उसने उसको instigate किया उसको भढ़गाया प्रोचसाइद किया she act on her co-workers to sign the petition कि उसने अपने जो co-workers थे co-workers थे उसके साथ में काम करने वाले जो साथ ही करमचारी हैं वो आपके co-workers कहलाते हैं तो अपने co-workers को petition को sign करने के लिए उसने एग on किया मतलब उसने उनको समझाया उनको जो है वो instigate किया भढ़गा तुम लोग जो है वो भी आपके petition को sign कर दो next आप लोगों के सामने है fish in the troubled waters क्या है आपके सामने fish in the troubled waters इसका मतलब होता है to take advantage of problems of others तो जो दूसरे हैं उनकी समझाओं का उनकी problems का फायदा उठाना advantage उठाना आपके क्या कहलाता है fish in the troubled waters he often buys up stock in companies declaring bankruptcy fishing in troubled waters generally pays off फिर से ध्यान से देखना fish in the troubled waters का मतलब होता है कि दूसरे की problem का फायदा उठाना है अगर आप troubled waters में हो तो मतलब आप फसे हो difficulty की situation में हो ठीक है तो मतलब कोई fish troubled water में है मतलब वो फस गई है गलत जगह फस गई है सब आपके he often buys up stock in companies declaring bankruptcy मतलब ऐसी company जिन्होंने bankruptcy declare कर दिया उनके stock वो खरीता है fishing in troubled waters generally pays off की कई बार के होता है आप दूसरों की problems का फायदा उठा जाते हो advantage ले लेते हो दूसरों के trouble जब आप कोई चीज difficulty में है और उसका फायदा आप gain कर लेते हो आपके दूसरा हो गया fish in the troubled waters next आप लोगों के सामने है turn up one's nose at और इसका मतलब होता है आपके to refuse to take or accept something because it is not good enough ठीक है किसी चीज को लेने से मना कर देना क्योंकि वो परियाप्त मातरा में आपके जो है वो अथी नहीं है that's why उसको लेने से मना कर देना reject कर देना refuse कर देना आपके क्या कहलाता है turn up one's nose at कहलाता है sentence देखो she turned up her nose at the job because she didn't think it had enough status कि उसने अपनी nose जो है वो आपके turned up कर दी क्यों कर दी because उसको यह लगता था कि it had enough it क्योंकि उसको यह लगता था कि उसमें प्रयाब जो है वो status नहीं था तो इस वज़े से उसने उसको मना कर दिया refuse कर दिया refusal आपके कहलाता है part and parcel का मतलब होता है inseparable part friend is a part and parcel of one's life मतलब ऐसा part जो आपकी जिससे separate नहीं किया अज़ा सकता उसको represent करने के लिए part and parcel का प्रयोग करते है inseparable thing चीक है तो यहाँ पर example भी बहुत अच्छा है कि एक दोस्ट जो होता हो आपकी जिन्दगी का part and parcel होता है मतलब वो inseparable चीज होती है चलो जी आगे बढ़ते हैं next आप लोगों के सामने है अगली एडिया में कि वो gauntlet take up करेगा मतलब वो challenge लेगा prime minister को challenge करने का जोकिम उठाएगा वो इस challenge को लेगा कि वो prime minister को challenge करे we'll have a tough battle उसको बहुती मजबूत बहुती tough battle जो है मिलने वाली है उसको काफी शंगर्ष करना पड़ेगा जी आपके यहाँ पे है न ये बच्चों आपके 5 idioms थी और फिर से इनको भी आपको match करना है match the column match the column हमेशा बच्चों को चीजे दिमाग में उनके जो है वो store करने का काम करता है तो ag on ag on जैसा कि आप सब लोगों को पता है इसका मतलब होता है instigate करना तो पहले का instigate करना हो चुका है दूसरा है fish in the troubled waters इसका मतलब होता है दूसरे की problem में difficult problem में होने वाली परिस्तिते का फायदा उठाना to take advantage of problems of others turn up once not knows that तो किसी चीज़ की तरफ आप अपना nose turn up कर लेते हो इसका मतलब आपको पसंद नहीं है refuse to take or accept something यह तीसरा हो गया चोथा part and parcel इसका मतलब होता inseparable part यह चोथा हो गया और pick up the gauntlet का मतलब होता to accept the challenge तो यह 5 आपके idioms है अपने match की होंगे तो बच्चों ध्यान रखना अगर आप में से कोई भी बच्चा interested हो आप लोगों को बता दूँ कि 11 जनवरी से हमारा जो है एक सशक्त batch start हुआ है और यह जो सशक्त batch है यह basically complete batch है SSC, CGL और CHSL के लिए तो CGL और CHSL के बच्चे जो की बड़े dedicated बच्चे है जो तयारी करना चाते है CGL की है CHSL की वो इस सशक्त batch को join करे 11 जनवरी से start कर दिया इसके जो major teachers है वो साहिल सर है मैं हूँ और भी आपके अच्छे-च्छे सारे जो important Wifi study के teachers है मैं उसकी पूरी detail आप लोगों के सामने लेना होता आप लोगों को यह मेरा referral code है आप चाहे SSC चाहे banking चाहे CDS किसी भी category का subscription आप ले सकते है किस की मदद से मेरे referral code हर्ष 11 की मदद से है चोलो भाई कैसे लेते हैं देख लो भाई फटा-फट से देख लो तो दोस्तों करना क्या है पर क्लिक करने के बाद में आप 12 महीने या 24 महीने में से कोई सा भी प्लान चूज करें 12 महीने का प्लान जो है वो 6000 रुपे का है यह भी काफी अच्छा प्लान है और अब उपर अगर आप referral code लगाते हैं अपलाई पर क्लिक करते हैं तो आपको instant 10% का discount मिलेगा और आपका amount जो है वो आपके 500 में convert हो जाएगा यह 10% लगाया आपने amount 54 में convert हो गया तो उसके बाद में आप credit debit card net banking, UPA किसी के through be payment कर सकते हैं दोस्तों खिक है? वीडियो को like करना share करना ना भूले और channel को subscribe करना ना भूले मिलता हूँ मैं आपसे next session में आज के लिए तना ही तिल दिन बाबाई all the very best take care